Hello students, welcome to the class. Genetics and plant breeding unit हमने स्टार्ट करी थी, जिसमें ऑलरेडी हम बहुत सारे लेक्चर्स कवर कर चुके हैं और आज के लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं लॉ Of Dominance के बारे में। मेंडल ने लॉ दिए थे Laws of Inheritance, जिसमें law of dominance, law of segregation और लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट हम पढ़ते हैं। तो लॉ Of Dominance के बारे में आज पढ़ेंगे। लॉ Of Dominance क्या कहता है? लॉ ऑफ ये लॉ ये कहता है कि अगर हम क्रॉस करा रहे हैं दो प्लांट्स को, कौन से दो प्लांट्स को जो कि होमोजाइगस हैं। होमोजाइगस का मतलब समझते हैं ना, जैसे कि ये डी और डी कैपिटल डी, तो दोनों सेम है तो होमोजाइगस होता है। अगर एक एलील कैपिटल डी है और दूसरा एलील स्मॉल डी है तो उसमें हेटेरोजाइगस हो जाता है। तो दो प्लांट जो कि होमोजाइगस हैं, ये देखो यहाँ पे capital D capital D homozygous, small D small D homozygous. तो होमोजाइगस प्लांट्स को हमने क्रॉस कराया, क्रॉस कराया ताकि for the contrasting character of a pair, ठीक है। तो उस टाइम क्या हुआ, लॉ Of Dominance ये कहता है कि जब हमने कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स ऑफ पेयर के लिए इसको हमने क्रॉस कराया तो एक ही कैरेक्टर जो है फर्स्ट फीलियल जनरेशन में आया। अब देखियो ये क्या है, जैसे कि हमने एक प्लांट लिया, इसमें हमने क्या, ये भी होमोजाइगस था, ये भी, ये प्लांट था टॉल, टॉल को हमने दिखाया है कैपिटल डी और कैपिटल डी से। दूसरा प्लांट था ड्वार्फ, जिसको हमने दिखाया है स्मॉल डी और स्मॉल डी से। तो वो ये कह रहे हैं ये वाला प्लांट था टॉल, ये वाला प्लांट था ड्वार्फ छोटा, ठीक है। तो one pair of contrasting character के लिए हमने इसको किया तो एफ वन जनरेशन में एक ही करेक्टर आया, यानी कि सिर्फ और सिर्फ टॉल का करेक्टर आया, ड्वार्फ का करेक्टर यहाँ नहीं आया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो एक एलील इधर से आया था कैपिटल डी, एक एलील इधर से आया था स्मॉल डी, तो जो कैपिटल डी वाला अलील था उसने स्मॉल डी वाले का जो phenotypic effect था ड्वार्फनेस का, उसको कवर कर लिया, उसको हाइड कर लिया। यानी कि कैपिटल डी जो अलील आया था टॉल प्लांट से, वो डोमिनेंट हो गया छोटे वाले प्लांट के ऊपर। उसके बाद क्या हुआ, जो एफ वन जनरेशन में प्लांट आया है हेटेरोजाइगस, इसको जब सेल्फ क्रॉस कराया तो एफ टू में टॉल भी दिखे और ड्वार्फ भी दिखे। लेकिन हमने देखा कि एफ वन में सिर्फ और सिर्फ सबके सब टॉल थे। क्यों टॉल थे, इसको आगे समझते हैं। पहले बात तो मेंडल ने ये कहा कि जब हम क्रॉस कराते हैं किसी दो प्लांट के बीच में एक single pair of contrasting character से जो डिफर कर रहे हो, मतलब ऐसे दो प्लांट जो एक जैसे हो, जैसे एक हमने लिया पी प्लांट्स लिए, ठीक है, पी प्लांट्स लिए, अब वो प्लांट वैसे एक जैसे थे, बस उसमें एक ही पेयर ऑफ कंट्रास्टिंग कैरेक्टर था जो डिफरेंट था, ठीक है। तो एक कैरेक्टर जब डिफरेंट होता है तो उस क्रॉस को हम बोलते हैं मोनोहाइब्रिड क्रॉस, ठीक है। इसमें कहा मेंडल ने कि जैसे मोनोहाइब्रिड क्रॉस में एक प्लांट था टॉल और दूसरा प्लांट था ड्वार्फ, तो फिर क्या हुआ कि जो फर्स्ट फीलियल जनरेशन आई यानी कि एफ वन जनरेशन आई तो उसमें सबके सब टॉल ही आए। क्यों? उसके बाद क्या हुआ, एफ वन को जब सेल्फ क्रॉस कराया तो एफ टू में टॉल भी दिखे और ड्वार्फ भी दिखे, ठीक है। तो इससे ये पता चलता है कि एफ वन में, एफ वन जनरेशन में जो हाइब्रिड कैरेक्टर आया है टॉलनेस का, वो डोमिनेट कर रहा है ड्वार्फनेस पे, यानी कि वो ड्वार्फनेस को बिल्कुल छिपा दे रहा है इतना करेक्टर एफ वन में, और इसीलिए जो ड्वार्फनेस है it could not appear itself in F one. F one generation में ड्वार्फनेस खुद से नहीं दिखती, एफ वन जनरेशन में सिर्फ और सिर्फ टॉलनेस ही दिखती है, क्योंकि टॉलनेस का जो कैरेक्टर था उसने हाइड कर लिया, उसने डोमिनेट कर लिया ड्वार्फनेस के कैरेक्टर के ऊपर। तो कैरेक्टर जिसने अपने आप को एक्सप्रेस किया एफ वन जनरेशन में, उसको हमने कैरेक्टर को बोला डोमिनेंट कैरेक्टर, मेंडल ने बोला था, और जो कैरेक्टर अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाता उसको बोलते हैं रिसेसिव कैरेक्टर। तो लॉ ऑफ डोमिनेंस यही कहता है कि जब हमने दो प्लांट को जो कि डिफर करते हैं single pair of contrasting character में, यानी कि सिंगल पेयर ऑफ कैरेक्टर मतलब एक टॉल है और एक ड्वार्फ है, यानी कि हाइट के कैरेक्टर में ही वो डिफर कर रहे हैं। तो ऐसे दो प्लांट्स को, होमोजाइगस प्लांट्स को अगर हम क्रॉस कराते हैं तो एफ वन जनरेशन जो आती है उसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही कैरेक्टर अपने आप को एक्सप्रेस करता है, और जो कैरेक्टर अपने आप को एक्सप्रेस करता है उसको हम कहते हैं डोमिनेंट कैरेक्टर, और इसी को बोला है लॉ ऑफ डोमिनेंस। तो होप कि आप लोगों को लॉ ऑफ डोमिनेंस क्लियर हो गया होगा। उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम लॉ ऑफ सेग्रीगेशन या फिर इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट में से किसी एक को पढ़ेंगे। So stay tuned with the classes, concepts and notes, Academy by Ayushi. Thank you.